Good morning everyone, welcome to my piece of gardening and vlog channel. दोस्तों, आज मैं शेयर कर रही हूँ एक लंबा स्टिक जैसे बिगोनिया प्लांट को किस तरह से हम बुशी बना सकते हैं। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe my channel. दोस्तों, काफ़ी दिनों से मेरी कुछ इंडिविजुअल उलझन के वजह से टाइम टू टाइम मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई हूँ। अभी से मैं पूरी कोशिश करूँगी सही टाइम पर वीडियो अपलोड करने का। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर। तो और इस प्लांट का नाम है Angel Wing Begonia. आप इसको मैं अक्टूबर महीना में ख़रीदा था और साथ साथ रिपोर्टिंग भी कर दिया था, लेकिन मुझे ऐसे लंबा स्टिक देख के अच्छा नहीं लग रही, इसीलिए आज हम इसी को कटिंग करेंगे। दोस्तों, ये एक बहुत ही खूबसूरत पैनल इंडोर प्लांट के साथ साथ खूबसूरत प्लांट प्लांट भी है और हम कटिंग द्वारा एक प्लांट से काफ़ी सारे प्लांट बना भी सकते हैं। नोट एरिया है उसके बीच में हम कटिंग कर सकते हैं। तो इधर मैं बहुत ही जेंटली ये कटिंग कर रही हूँ और दोनों हिस्सों में फंगिसाइड पाउडर ज़रूर लगा लेना चाहिए। तो दोस्तों, आप चाहे इसमें और भी कटिंग बना सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया हूँ, सिर्फ दो हिस्सों में डिवाइड किया हूँ। और बैक साइड में देखिए दोस्तों, कितना खूबसूरत कलर है। दोस्तों, ये आफ्टर टेन डेज़ का वीडियो है। देखिए, फंगिसाइड पाउडर मैं ऑलरेडी लगा दिया था और ये देखिए एक साइड छोटा सा न्यू शूज़ निकला हुआ है। ये है आफ्टर थ्री मंथ्स का वीडियो, यानी कि जनवरी महीने का। हमने जो ऊपर का हिस्सा कटिंग किया था वही कटिंग है ये। विंटर में ज़्यादातर इंडोर प्लांट्स का ग्रोथ कम ही होते हैं, इसमें फिर भी दो तीन शूज़ निकला हुआ है, लेकिन ठंडाई की वजह से ज़्यादा बढ़ नहीं पाया। आफ्टर फेब इनका ग्रोथ तेज़ी से बढ़ता है, क्योंकि उस टाइम में क्लाइमेट नॉर्मल रहते हैं, ऊपर से हमें फर्टिलाइजर भी देना होता है। दोस्तों, ये है अप्रैल महीने का फर्स्ट वीक का वीडियो, यानी कि आफ्टर सिक्स मंथ का। देखिए प्लांट कितना हेल्दी घना बुशी हो गया है, इसका लीव्स भी देखिए कितना बड़ा बड़ा चौड़ा हो गया है। तो दोस्तों, कोई भी प्लांट का ग्रोथ उस डिपेंड करता है उसका potting mixture और उसका लोकेशन के ऊपर। तो चलिए एक छोटा सा केयर टिप्स बताती हूँ। सबसे पहले मैं बताती हूँ इसका potting mixture के बारे में। इसके लिए मैंने लिया हूँ फिफ्टी परसेंट मोटा वाला sand, thirty percent vermi compost, twenty percent leaf mould, साथ में एक मुट्ठी पारलाइट, नीम खोली, बोन मिल, फंगिसाइड पाउडर भी मिक्स किया हूँ। दोस्तों, बिगोनिया को मॉइस्ट रहना पसंद है, लेकिन पानी भी बहुत ही कम चाहिए। दोनों बातें बैलेंस रखना बहुत ही ज़रूरी है। पानी जब भी देने से चेक करके देना चाहिए। दोस्तों, बाई चांस पानी आपका लॉक हो जाने से प्लांट रोटेट हो जाने का डर होता है और मर जाते हैं, तो पानी के मामले में बहुत ही केयरफुली देना चाहिए।
दोस्तों लोकेशन हमेशा सानी लोकेशन ही प्रोवाइड कीजिएगा। ये देखिए दोस्तों आफ्टर सेवन मंथ यानी कि अभी का वीडियो है ये। आ, तो देखिए फुल ब्लूमिंग में है। विंटर में आप जितना सनलाइट देंगे उतना ही इतना खूबसूरत फ्लावर्स पाएंगे। और हाँ, समर में इसका लोकेशन चेंज करना पड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बिल्कुल अंधेरा में रख दीजिए कि जहाँ बिल्कुल अंधेरा हो, हवा धूप नहीं आते, ऐसा मत कीजिएगा। हाँ, डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन सुबह का सनी हुए हल्का रोशनी पड़ना बहुत ही ज़रूरी है। लोकेशन के ऊपर इंडोर प्लांट्स का ग्रोथ बहुत ही डिपेंड करते हैं। मैंने ये अच्छा से नोटिस किया हूँ दोस्तों। तो ऐसे जगह आप चूज़ करें तभी देखेंगे कि आपका प्लांट्स का ग्रोथ बहुत अच्छा हो रखे है। और ये देखिए दोस्तों, ये बिगोनिया का सीड पॉट है, ये फ्लावर्स नहीं है। और ये देखिए ये है फ्लावर्स, ये सीजन फ्लावर जैसे ही ये बिगोनिया का फ्लावर्स होते हैं, लेकिन ये गुच्छों में खिलते हैं और बड़ा बड़ा होते हैं कि, और इसका लीव्स के जैसा बड़ा है, इसका फ्लावर्स भी बड़ा बड़ा आता है। और देखिए काफ़ी जगह में न्यू न्यू ये फ्लावर्स का बर्ड्स आ रखे हैं। ये भी जब बड़ा होने से गुस्सों में खिलेगा और भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो दोस्तों फर्टिलाइज़र का बात करें तो इसको बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ये प्रोवाइड कीजिए। दोस्तों मैं तो प्रीफर करती हूँ वर्मी कंपोस्ट को, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट प्लांट्स को ठंडक पहुँचाते हैं। तो फरवरी महीना और अक्टूबर नवंबर महीना में एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट के साथ बोल में नीम खोली, फंगिसाइड पाउडर सबको मिला एक साथ मिक्स करके प्लांट्स की मिट्टी के चारों तरफ को गुड़ाई करके देने से प्लांट्स की ग्रोथ और फ्लावरिंग के लिए मदद होते हैं। और लिक्विड फर्टिलाइज़र में जो हम मंथली यूज़ करते हैं एन पी के नाइनटीन नाइनटीन और सी वीड एक्स्ट्रा या फिर आप banana onion peels liquid fertilizer भी दे सकते हैं। इतना ही था मेरी वीडियो। आप भी इस तरह से प्लांट को खाना बुशी बना सकते हैं। I hope मेरी वीडियो अच्छा लगा। Thank you so much for watching.